मान्यता है कि बजरंग बली की पूजा करने से भक्तों के सभी दुखदर्द दूर हो जाते हैं और उनके जीवन में हमेशा खुशियां बनी रहती हैं मंगलवार को हनुआन चालीशा का पाट का भी विशेश महत्तु है आए जानते हैं इससे जुणे कुछ नियम शास्त्रों में कहा गया है कि मंगलवार के दिन हनुआन चालीशा का पाट अवश्य करना चाहिए पाट से पूर्व साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए इसलिए पाट से पहले स्नान करके ध्यान करें और स्वयम पर गंगाजल छिड़कें पूजा के समय बैठने के लिए आसन का प्रयोग अवश्य करें बिना आसन के फर्श पर ना बैठें इसे अशुब माना जाता है भगवान का कोई भी कारे करते समय चटाई या फर्श पर बैठने से ना चुकें हनवान चलीशा का जाब शुरू करने से पहले भगवान गणेश की पूजा करें और उसके बाद भगवान श्री राम और माता सीता को प्रणाम करें इसके बाद ही हनवान चलीशा का पाठ करें माना जाता है कि इससे आपका मनोवान चितकार सिद्ध होगा हनवान चलीशा का जाब करने से ठीक पहले दीपक जलाएं और हनवान जी को फूल चणाएं साथ में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि मन में किसी के प्रती वैर और क्रोध ना हो एक्छाओं को ध्यान में रखकर ही चलीशा का पाठ करना चाहिए